Hello everyone, welcome back here. तो हम लोग क्या करने वाले हैं आज इस वीडियो में, हम लोग NCERT class second unit eight को डिस्कस करेंगे, जिसमें हमारा जो चैप्टर है वो है the the Mumbai musicians. ठीक है, तो आज हम लोग म्यूजिशियंस के बारे में जानेंगे। आपको पता है म्यूजिशियंस कौन होते हैं? जो म्यूज़िक बजा बजाते हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज के क्लास को बहुत अच्छे से कंप्लीट करते हैं। ठीक है, तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको मिलते रहे। तो चलो आगे हम लोग अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अच्छे से स्टोरी को डिस्कस करते हैं। Once upon a time there lived a donkey named Gopu. एक समय की बात है, एक डंकी था जिसका नाम था गोपू। क्या नाम था बच्चों? Gopu. He had worked for many years in the house of a farmer. वो जो डंकी था वो एक किसान के यहाँ काम करता था और उसने कई सालों तक उस किसान के यहाँ बहुत अच्छे से काम किया। He had carried many heavy sacks of corn and sugar cane from the farm to the factory. Gopu जो था वो क्या करता था, बहुत बड़े बड़े बोरे में मकई के दाने, शुगर केन को लाद करके अपनी पीठ पर ढो करके खेतों से फैक्ट्री तक लेके जाता था। He was now very tired and old. लेकिन वो अब क्या हो चुका था, बूढ़ा हो गया था और वो बहुत ही ज़्यादा थक गया था। तो बच्चों, एक क्या हुआ, एक डंकी था जिसका नाम था गोपू। वो एक किसान के यहाँ बहुत दिनों से काम करता था। वो उस किसान की मदद करता था। किस काम में मदद करता था? वो किसान के यहाँ फार्म से फैक्ट्री तक उसके सामानों को ले जाता था। लेकिन अब वो क्या हो चुका है, बहुत थक गया है और काफ़ी ज़्यादा बूढ़ा हो चुका है, है ना। The farmer said to Gopu, you are a good donkey. एक दिन किसान ने गोपू से कहा, तुम बहुत ही अच्छे डंकी हो। Take this sack of corn and go and see the world before you become too old. Farmer ने गोपू से कहा, लो ये बोरी लो जिसमें कॉर्न भरा है और तुम इसे ले जाओ और जाकर के दुनिया देखो, जाकर के घूम लो, नहीं तो तुम और भी ज़्यादा बूढ़े हो जाओगे और अगर तुम और ज़्यादा बूढ़े हो जाओगे तो अच्छे से दुनिया भी नहीं ढूंढ पाओगे, नहीं देख पाओगे। तो इसलिए फार्मर ने गोपू को वहाँ से जाने को कहा ताकि वो दुनिया को अच्छे से देख सके।
Gopu smiled and said good boy. Gopu जो था वो मुस्कुराया और अपने मास्टर को गुड बॉय कहा, क्योंकि वो सच में घूमना चाहता था। घूमना तो सबको पसंद है, आप भी घूमना पसंद करते हो ना। He set off towards the city of Mumbai. Gopu जो था वो चल पड़ा। किधर चल पड़ा? मुंबई की ओर चल पड़ा। I am good at music. Gopu जो था वो खुद से कह रहा था, मैं तो बहुत अच्छा म्यूजिशियन हूँ, मैं तो बहुत अच्छा गाना गाता हूँ। I will go to Mumbai and be a musician there. मैं मुंबई जाऊँगा और मैं वहाँ जा कर के एक म्यूजिशियन बनूँगा, बहुत अच्छा म्यूजिशियन बनूँगा। On the way he met a dog. जब गोपू मुंबई की तरफ जा रहा था तब उसे एक डॉग मिला। तब वो किससे मिला? डॉग से मिला। Where are you going? Asked Dopu. वो जो डॉग था उस डॉग का नाम डोपू था। वो उससे पूछा कि आप कहाँ जा रहे हो? गोपू ने कहा, I am going to Mumbai to be a musician. मैं तो मुंबई जा रहा हूँ क्योंकि मुझे म्यूजिशियन बनना है। Would you like to come too? Asked Gopu. Gopu ने डोपू से पूछा, क्या तुम भी मेरे साथ चलना चाहोगे? तो डोपू बोलता है, यस I would, बिल्कुल मैं चलूँगा। Off went the two friends on the dusty road to Mumbai. अब गोपू और डोपू दोनों मिलकर किधर की ओर निकल पड़े? मुंबई की ओर। They saw a ball of fur in the middle of the road. तभी उन दोनों ने अचानक एक बॉल देखा जिसमें बहुत सारे फर थे, रुई के जैसे बाल थे। Who are you? They asked. दोनों ने पूछा, तुम कौन हो? I am Furry the cat, said the cat. Cat बोली, मैं फरी हूँ। ठीक है। Would you like to come with us to become a musician? Asked Gopu and Dopu together. Gopu और डोपू ने पूछा, दोनों ने एक साथ फरी से पूछा, क्या तुम हमारे साथ आना चाहोगे? हम लोग म्यूजिशियन बनने मुंबई जा रहे हैं। फरी जो थी वो बहुत ही ज़्यादा हैप्पी थी, वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। Oh, I would love to come along, replied Furry. Furry बोली, मैं तो बिल्कुल चलूँगी तुम लोगों के साथ, मुझे चलना बहुत अच्छा लगेगा। So off went the three together to become Mumbai musicians. तीनों लोग चल पड़े। अब बताओ वो लोग मुंबई क्यों जा रहे थे? इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है कि गोपू, डोपू और फरी जो थे वो लोग मुंबई क्यों जा रहे थे।
Soon they meet Kukku the cock. फिर वो कुक्कू से मिलते हैं। कुक्कू कौन है? एक मुर्गा है। I love music and wish to join your band. Kukku बोलता है मुझे म्यूज़िक बहुत पसंद है और मैं आपके बैंड को ज्वाइन करना चाहता हूँ। They all reached a house with a light. वो सब एक बहुत ही एनर्जी के साथ एक घर पर पहुँचते हैं। They were tired and hungry. वो इतना लंबा रास्ता तय करके आ रहे थे कि वो बहुत ही ज़्यादा थक गए थे और उन्हें बहुत ज़्यादा भूख भी लग गई थी। They peeped in through the window and saw a table with delicious food. वो लोग चारों ओर इधर उधर देखने लगे। तब अचानक उन्होंने विंडो से देखा, अरे वाह, इतना डिलीशियस डिलीशियस फूड रखा है। They decided to sing to let the people inside know that they were musicians. उन लोगों ने डिसाइड किया कि हम लोग मिलकर ज़ोर ज़ोर से गाना गाएंगे ताकि अंदर जितने भी लोग हैं उनको लगे हम बहुत अच्छे म्यूजिशियंस हैं, वो हमारे पास आएंगे और वो हमें डिलीशियस डिलीशियस खाना देंगे। ऐसा उन लोगों ने सोचा और उन लोगों ने ज़ोर ज़ोर से गाना गाना शुरू कर दिया। देखिए आपको फिगर में भी दिख रहा होगा कि ये कितने ज़ोर ज़ोर से गाना गा रहे हैं, है ना। They sang. The people inside thought that ghost had come to scare them. वो लोग इतने ज़ोर ज़ोर से गा रहे थे कि जो अंदर बैठे लोग थे उन्होंने सोचा अरे बाप रे, कोई भूत आ गया है और वो हमें डराने की कोशिश कर रहा है। They ran away as fast as they could. और वहाँ पे जितने भी लोग थे दुम दबा करके भाग गए, जितना तेज़ हो सकता था उतनी तेज़ से भाग गए। क्यों भाग गए बच्चों? क्योंकि उन्हें लगा कि कोई भूत है और वो उन्हें डरा रहा है। Gopu, Dopu and Fari went into the house and ate the food till they could eat no more. तीनों मिलके अंदर चले गए और खूब पेट भरकर खाना खाया जितना कि वो खा सकते थे। तो स्टोरी कैसी लगी? अच्छी थी ना स्टोरी, जिसमें जो गोपू था वो कहाँ निकल पड़ा था? मुंबई निकल पड़ा था। क्यों? क्योंकि उसे म्यूजिशियन बनना था। रास्ते में वो डोपू से मिला, फिर कुक्कू से मिला, फिर फरी से मिला, है ना, और उनको लेकर के वो म्यूजिशियन बनने के रास्ते पे चल पड़ा। तो अंत में उन्होंने क्या किया, बहुत ज़ोर ज़ोर से गाना गाया ताकि उन्हें खाना मिल सके। लेकिन जितने भी लोग थे वो डर कर भाग गए क्योंकि उन्हें लगा कि कोई भूत है। तो इस तरह उन्होंने अपने खाने को खा लिया। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए bye bye, stay tuned with me, that is Namrata Jaiswal, and have a good day.